I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के डेट में आप में से जो भी लोग निवेश करते हैं, इन्वेस्टर्स हैं स्टॉक मार्केट में, आप में से कई लोगों को शायद ये बात पता होगी कि पहले के समय लगभग 15-20 साल पहले अगर आप देखोगे तो जिस तरीके से निवेश किया जाता था स्टॉक मार्केट में वो काफ़ी डिफरेंट होता था। लोग टीवी पर बेसिकली यहाँ पर जो प्राइस है कंपनीज के वो देखा करते थे, फिर अपने ब्रोकर को कॉल करते थे, ब्रोकर उनके बिहाफ पर शेयर लेता था, फिर आपके पास शेयर सर्टिफिकेट आता था। तो उस तरह से पूरा चीज़ें चला करती थी, काफ़ी स्लो प्रोसेस हुआ करता था। लेकिन आज के डेट में फास्ट जमाने में आपको पता है कि पल भर में, मतलब सेकंड्स में आप ट्रेडिंग पोजीशंस अपनी बाइंग एंड सेलिंग करते रहते हैं, राइट। लेकिन डिजिटल के जमाने में प्रॉब्लम क्या है कि कई बार डिसरप्शंस भी आ जाता है। मान लीजिए आपने कोई शेयर है उसको खरीद लिया और आप अपने ऐप से या वेबसाइट से जो है उस शेयर को बेच नहीं पा रहे हैं और लगातार आपको लॉस हो रहा है क्योंकि टेक्निकल ग्लिच आ रखा है। तो इन सारी समस्याओं से निपटने के लिए इमरजेंसी सिचुएशन में एक तरह से आप कह सकते हो, यहां पर उससे निपटने के लिए सेबी ने बड़ा कदम लिया है, Securities Exchange Board of India ने, और यहां पर लॉन्च किया है IRRA, that is Investor Risk Reduction Access Platform. ये आप देख सकते हो, SEBI chairperson unveils Investor Risk Reduction Access Platform, और इसी के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा एग्जैक्टली है क्या और कैसे ये इमरजेंसी के समय काम करेगा और निवेशकों के लिए फायदेमंद होगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आज हमारा जो इंग्लिश वाला बैच है दोस्तों वो स्टार्ट हो रहा है। कल हिंदी वाला स्टार्ट हुआ था और कल से इंग्लिश वाला बैच स्टार्ट हो जाएगा 25 ऑफ नवंबर से। इन सभी बैचेस में आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सभी कुछ तैयारी कराई जाती है और साथ ही साथ 27 से हमारा जो इंटेलिजेंस ब्यूरो वाला बैच है दोस्तों स्टार्ट हो रहा है। कोई भी बैच लेना हो just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल सके। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि जो निवेशक होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो शेयर्स को खरीदते हैं, बेचते हैं, अगर मान लीजिए जैसे कि फॉर एग्जांपल आज, आज के डेट में आप में से जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हो तो आजकल मोबाइल ऐप आने लग गया है, ठीक है। पहले तो क्या है, बहुत चुनिंदा ब्रोकर्स हुआ करते थे, जैसे मुझे याद है शेयर खान वगैरह हो गया, इंडिया इन्फो लाइन वगैरह हो गया। लेकिन आज के डेट में जीरोधा और इस तरह की कई सारी कंपनीज आ गई हैं, बड़े आसानी से ग्रो ऐप हो गया, आप, आप ऐप को खोलते हो और कोई भी शेयर को खरीदना है खरीद लेते हैं और जब बेचना चाहें बेच सकते हैं। लेकिन ये जो ऐप्स हैं अगर उसमें कोई इमरजेंसी आ जाती है, टेक्निकल ग्लिच आ, आ जाता है, तो उस केस में क्या होगा, उसी का समाधान करने के लिए एक तरह से यहां पर यह कदम लिया गया है। ये जो Investor Risk Reduction Access Platform है ये बनाया गया है। सबसे पहला तो क्वेश्चन यही है कि IRRA किसके द्वारा डेवलप किया गया? देखो ये ज्वाइंटली बनाया गया है सभी एक्सचेंजेस के द्वारा। भारत के अंदर जैसे आपने नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सुना होगा, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सुना होगा, और इसके अलावा और भी कई सारे जो कमोडिटी से रिलेटेड एक्सचेंज है, जैसे एमसीएक्स है, एनसीडीएक्स हो गया, एमएससी हो गया, इन सभी एक्सचेंजेस के द्वारा मिलकर इसको बनाया गया है और इसको लॉन्च किया गया था अभी इसी हफ्ते बाई सेबी चेयरपर्सन माधबी पुरी जी के द्वारा। अब क्वेश्चन यह है कि IRRA platform एग्जैक्टली है क्या, ये कैसे इन्वेस्टर्स के लिए फायदेमंद हो सकता है? ये मैं आपको एक बड़े सिंपल एग्जाम्पल से बताता हूं। जैसे कि मान लो मैं जीरोधा का एग्जांपल लेता हूं क्योंकि काफी पॉपुलर भी हुआ है, नितिन कामत आपको पता है कि वो फाउंडर है इसके। तो मान लो जीरोधा में आपका अकाउंट है, ठीक है, और जीरोधा ये प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से आप कोई भी शेयर्स की बाइंग करते हैं और सेलिंग कर लेते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि कल आपने रिलायंस का शेयर लिया था 20, ठीक है, 20 रिलायंस का शेयर खरीदा था और आज आप ये रिलायंस का शेयर बेचना चाहते हो, लेकिन मान लीजिए जब आप बेचने जा रहे हो तो आपने ऐप खोला, जीरोधा के ऐप में कोई दिक्कत, मैं बस एक एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, मैं किसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म को प्रमोट नहीं कर रहा हूं या फिर उसके नेगेटिव के बारे में नहीं बोल रहा हूं, लेकिन जस्ट मैं आपको एग्जांपल से समझाना चाहता हूं इसलिए बता रहा हूं। तो मान लीजिए आपने जीरोधा का ऐप खोला और वो ऐप खोलने के बाद कोई टेक्निकल ग्लिच आ गया, मतलब वो ऐप ओपन नहीं हो रहा है, और ये हो सकता है कि जीरोधा की तरफ से ही कोई दिक्कत हो, या फिर कई बार होता है कि जो स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे कि मान लो national stock exchange, Bombay stock exchange, अगर वहां पर कोई गड़बड़ी आ गई तो आप अपना शेयर नहीं बेच पाओगे। तो कई सारी दिक्कतें आ सकती हैं आज के डिजिटल के जमाने में, राइट। तो वो जो सिचुएशन, आप मान लीजिए अचानक से रिलायंस का शेयर का दाम गिरने लगे, लेकिन आपको बेचना था, आप बेच नहीं पा रहे हो, तो क्या हो रहा है, लगातार आपको लॉस हो रहा है। और ये कई बार देखी गई हैं इस तरह की चीजें, अचानक से इस तरह की कई बार चीजें होती हैं। तो आपने देखा होगा कि स्टॉक मार्केट में डिसरप्शन आ जाता है 15 मिनट के लिए, आधी घंटे के लिए, वहां पर टेक्निकल ग्लिच आता है, आता है और लोग ट्रेडिंग नहीं कर पाते, और इसीलिए सोशल मीडिया से लेकर हर जगह इसकी खबर आ जाती है कि कोई टेक्निकल ग्लिच आ गया। तो लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यह है कि आपको तो लगातार लॉस हो रहा है ना, रिलायंस का शेयर लगातार गिर रहा है, लेकिन आप बेचना चाहते थे, बेच नहीं पा रहे हो। तो उस केस में आप अपना रिलायंस का शेयर इमरजेंसी में बेच पाओ, इसलिए एक ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म है ये एक तरह का। ये जो मैंने आपको बताया ना IRRA, that is investor risk reduction access platform, ये एक तरह का ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म है। मतलब इस प्लेटफॉर्म में आप लॉगिन करके आप अपना जो शेयर है उसको बेच सकते हैं। तो ये एक ऑल्टरनेटिव देने की कोशिश की गई है कि टेक्निकल ग्लिच के समय, कोई इमरजेंसी के समय आप अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर सको। ये मेन मकसद है IRRA का। मतलब इसका मेन मकसद ये नहीं है कि आप अपना कोई नया पोजीशन बना लो, कोई नया बाइंग कर लो। जैसे कि मान लो अगर आपने पहले कोई शेयर को सेल कर रखा है, शॉर्ट कर रखा है, शॉर्ट आप समझते होगे ना, पहले ही आपने सेल कर दिया बिना बाइंग किए, लेकिन शाम तक आपको वो बाई करना था, लेकिन आप बाई नहीं कर पा रहे हो क्योंकि यहाँ पर ग्लिच आ गया है, तो उस केस में भी आप अपने पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर पाओ। पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने का मतलब हुआ अगर आपने बाइंग किया है तो सेल कर पाओ और आप आपने सेल किया है तो बाई कर पाओ। इसकी वजह से IRRA platform जो है बनाया गया। यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप कोई नया पोजीशन वहां पर ले लोगे, सिंपली आप अपने पोजीशन से एग्जिट कर सको, इसलिए IRRA का लॉन्च किया गया। अब क्वेश्चन यह है कि इसका नीड क्यों होता है। देखो सिंपल सा नीड यह है कि जैसा मैंने आपको बोला कि आज के डेट में टेक्नोलॉजी के ऊपर हम काफी डिपेंडेंट हो गए हैं। सिक्योरिटीज मार्केट में स्पेशली हर सेकेंड में कितने सारे लाखों ट्रांजेक्शन हो जाते हैं, तो हो सकता है कि कभी एक ग्लिच आ जाए, और एक्चुअली हुआ भी है। पिछले कुछ समय पहले मुझे याद है जीरोधा में ही कुछ प्रॉब्लम आई थी एक बार, और उसमें इसको लेकर काफी हड़कंप हो गया था कि लोग अपना ट्रेडिंग नहीं कर पा रहे हैं। तो इस तरह की जब भी कोई चीजें होती हैं ना, तो कहीं ना कहीं एक ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हम पैसे की बात कर रहे हैं, लोग लाखों रुपए कुछ ही मिनटों में खो सकते हैं, करोड़ों रुपए खो सकते हैं। तो इसकी वजह से जरूरी हो जाता है कि आपका जो पैसा है वो सुरक्षित रहे और आप जो भी सही डिसीजन लेना है आप वो सही समय पर ले सको। और मैं आपको बता भी दूं कि पिछले साल ही दिसंबर के महीने में सेबी के द्वारा यह अनाउंस किया गया था कि हम इस तरह की कोई कंटिजेंसी जो सर्विस है वो लेकर आएंगे ताकि डिसरप्शन के समय हम एक ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म लोगों के लिए ला सकें। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको यह भी बताऊं तो सेबी के चेयरपर्सन ने यह भी बात कही कि हम चाहते हैं कि इसकी कभी जरूरत ना पड़े, मतलब ये जो IRRA platform है हम चाह रहे हैं कि इसकी कभी जरूरत ना पड़े, लेकिन ये होना चाहिए कि कभी भी कुछ भी हो सकता है और इस समय और उसकी वजह से इसका इस्तेमाल कर लिया जाएगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह भी है कि ये वर्क कैसे करेगा, कैसे ये लॉन्च किया जाएगा। देखो क्या है ना, IRRA ऐसा नहीं है कि ये हर समय लाइव होगा, आप कभी भी वहां पर जाओ और ट्रेडिंग कर सको, ये उसका मकसद नहीं है। जो नॉर्मल आप जीरोधा ऐप पर ट्रेडिंग करते हैं, बाइंग एंड सेलिंग, वो तो करते रहेंगे, ये तभी एक्टिव होगा IRRA जैसे कि मान लो जीरोधा में कोई प्रॉब्लम आ गया इस ऐप के अंदर, तो जो जीरोधा है, ये जो ये जो स्टॉक ब्रोकर है, ये क्या करेगा, ये ये आपका लेटर भेजेगा आ, किसको, स्टॉक एक्सचेंज को, जैसे national stock exchange, Bombay stock exchange, और लेटर भेजेगा, कहेगा कि हमारी तरफ से कोई दिक्कत आई है, या फिर एनएसई बीएसई में वहीं पर कोई दिक्कत आ गई, तो उस केस में इसको एक्टिव किया जाएगा, एक्टिवेट किया जाएगा IRRA platform को, ताकि लोग इसके अंदर लॉगिन करके अपनी पोजीशन से एग्जिट कर सकें। इसमें एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए किया गया। ये जो बड़े इंस्टीट्यूशनल क्लाइंट्स होते हैं ना, बड़े-बड़े निवेशक होते हैं, ये उनके लिए नहीं है IRRA platform, और ना तो ये एल्गो ट्रेडर्स के लिए है। एल्गो एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग आपको पता, I am sure आपको पता होगा, बहुत छोटे मार्जिन में वो प्ले करते हैं। तो मतलब जैसे मान लो thirty nine point two twenty पैसे में कोई शेयर खरीदा और थर्टी नाइन पॉइंट फोर्टी पैसे में उसको बेच दिया, बहुत छोटा सा मार्जिन होता है, लेकिन क्वांटिटी में वो प्ले करते हैं और यहाँ पर प्रॉफिट बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये जो IRRA platform है ये इन लोगों के लिए नहीं है। अब क्वेश्चन ये है कि जो इन्वेस्टर्स है, जैसे मान लीजिए आप हैं, आप निवेश कर रहे हो, तो आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं। देखो यहां पर जैसे ही इसको एक्टिवेट किया जाएगा स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से, तुरंत यहां पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा मेल के थ्रू या फिर एसएमएस के थ्रू। और उस केस में क्या है कि आपको इनके वेबसाइट पर जाना है। ये वेबसाइट वगैरह आप देख सकते हो, यहाँ पर यह है यूआरएल जो वेबसाइट है log in dot I R R A और वहां पर आप लॉगिन करके, और लॉगिन भी क्या है कि यहाँ पर एक यूनिक क्लाइंट कोड होगा, उसके माध्यम से या फिर पैन नंबर से लॉगिन कर पाएंगे। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और उसके माध्यम से आप लॉगिन करके आप अपनी पोजीशन से एग्जिट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी रूल्स हैं IRRA platform को लेकर जो आपको जानना जरूरी है। देखो यहाँ पर बेसिकली ये भी चीज़ बताया गया है कि जो, जो, जो स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे Bombay stock exchange, national stock exchange, अगर जैसे ही उनको पता चलता है कि हाँ कोई डिसरप्शन आया है, इमरजेंसी आई है, जैसे क्या होता है ना अचानक से जब भी कोई प्रॉब्लम आता है तो लोग ट्विटर पर और हर जगह इसके बारे में लिखना शुरू कर देते हैं। तो अगर एनएसई और बीएसई को इनको लगता है कि हाँ कोई प्रॉब्लम आई है, तो ये तुरंत अपने आप खुद भी, जरूरी नहीं है कि यहाँ पर जो स्टॉक ब्रोकर है जीरोधा या कोई और, उनको इन्फॉर्म करें, यहाँ पर वो खुद से भी IRRA को तुरंत एक्टिवेट कर सकते हैं और लोगों को कह सकते हैं कि अगर आप अपनी पोजीशन एग्जिट करना चाहते हो तो यहाँ पर आप कर सकते हो। लेकिन इसके साथ साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं, जैसे कि मान लीजिए अगर जीरोधा में आधी घंटे के लिए कोई प्रॉब्लम आई, ठीक है, तो आपने IRRA में लॉगिन किया और एग्जिट कर लिए। अब मान लीजिए आपको कोई नई पोजीशन बनानी है, तो यहां पर क्या है कि यहां पर जीरोधा जो है वो फिर इन्फॉर्म करेगा कि हमारी तरफ से सब कुछ ठीक हो चुका है, आप वापस से रिवर्स माइग्रेशन कर दीजिए। मतलब IRRA से अब उसको बंद करके वापस से हम जीरोधा ऐप को स्टार्ट करना चाहते हैं, तो वो कुछ ही घंटों के अंदर हो सकता है। लेकिन याद रखना है कि ये रिवर्स माइग्रेशन दिन में सिर्फ एक ही बार हो सकता है, एक ट्रेडिंग सेशन में सिर्फ एक बार हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आई, IRRA पे गए, वहां पे एग्जिट किया, फिर जीरोधा में वापस से चीजें स्टार्ट हो गई। अब जीरोधा में जब वापस से चीजें स्टार्ट हुई और मान लो उसी समय फिर से कोई दिक्कत आ गई सेम डे, तो वापस से IRRA पे तो जाया जा सकता है, लेकिन उसी दिन वापस से ये जीरोधा ऐप स्टार्ट नहीं होगा, वो अगले दिन से ही स्टार्ट होगा। तो रिवर्स माइग्रेशन सिर्फ एक बार ही हो सकता है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी जो जिसको बारे में पता होना चाहिए। आप में से कई लोग पूछ रहे थे कि ये IRRA एग्जैक्टली है क्या, क्यों आया है, उसी लिए मैंने वीडियो बनाया। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो which among the following publishes world investment report? आपको बताना है इन चार ऑर्गेनाइजेशन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।